राजधानी दिल्ली में कड़ाके की ठंड का असर जारी है। इस बीच मौसम वैज्ञानिक कुलदीप श्रीवास्तव ने जानकारी देते हुए बताया कि राजधानी में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, क्योंकि आने वाले दो दिन कोहरे की घनी चादर रहने की संभावना है।
दो तीन दिनों से बहुत ज्यादा जो कोहरा है वो सुबह के वक्त में दर्ज किया जा रहा है। यहाँ तक कि कई बार दिन के ढलते वक्त में भी जो कोहरा है वो देखने को मिल रहा है। इस समय कोहरे की वजह से तमाम दिक्कतें भी आ रही हैं। ऐसे में लोगों के सवाल यही है कि आखिर इस तरीके की स्थिति आगामी दिनों में कब तक बनी रहेगी या फिर इससे राहत कब मिल सकती है। इसी पर तमाम जानकारी के लिए अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौसम वैज्ञानिक कुलदीप श्रीवास्तव जी हैं। कुलदीप जी, पिछले दो तीन दिनों से बहुत ज्यादा कोहरा हो रहा है, इसको लेकर अभी किसी प्रकार का दिल्ली में अलर्ट जारी किया गया है?
देखिए, जो कोहरा है वो सवेरे के समय में हमारे पास कल मॉर्निंग में भी और उसके बाद परसों मॉर्निंग में भी कह सकते हैं कि 16 की मॉर्निंग में और 17 की मॉर्निंग में भी ऐसे ही घना कोहरा रहेगा और तापमान चार डिग्री या उससे कम रहने की संभावना है। तो दो दिनों के लिए हमने ऑरेंज कलर में चेतावनी जारी की हुई है। तो जो स्पेशली आप देखेंगे कि सवेरे ढाई तीन बजे के बाद से लेकर के जो दस बजे का तक का समय है उस समय हमारे पास घने कोहरे की चादर छाई रहेगी और साथ में इससे इसके चलते विजिबिलिटी पचास मीटर और जीरो कुछ जगहों पर जीरो मीटर भी जा सकती है। और जो साथ साथ जो न्यूनतम तापमान है वो भी हमारे पास जो है शीतलहर की स्थिति बनी रहेगी और जो टेम्परेचर है वो चार डिग्री से कम रिपोर्ट किया जाएगा।
जी, इसके अलावा अभी जो कोहरा बहुत ज़्यादा हो रहा है, कभी-कभी जब सुबह का वक्त ढल रहा है, यहाँ तक कि रात की जब शुरुआत होती है उस टाइम पर भी बहुत ज़्यादा कोहरा हो रहा है। अभी इससे राहत मिलने के कब तक अनुमान है?
फिलहाल दो दिनों तक हमारे पास उस समय कोई राहत मिलने की संभावना नहीं है, क्योंकि देखिए जो इसकी मुख्य वजह है, हमारे पास कोई ऐसा एक्टिव वेस्टर्न डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई क्लाउड क्लाउड की खास लेयर नहीं है हमारे पास, आसमान साफ है। तो जो ये आसमान साफ है इसकी वजह से आप देखेंगे दिन में आपको अच्छी धूप निकल रही है, टेम्परेचर 20 डिग्री से ऊपर चल रहा है जो कि नॉर्मल से ऊपर चल रहा है। तो दिन के समय हमारे पास वेदर कंफर्टेबल है और चूंकि आसमान साफ है, दिन में टेम्परेचर बढ़ रहा है और इस आसमान साफ होने की वजह से ही रात के समय हमारे पास जो अर्थ को एनर्जी मिल जाती है वो इमीडिएटली आपके पास कहते हैं बहुत तेजी से रेडिएट हो जाती है एटमॉस्फेयर बैक में, बैक हो जाती है, मतलब सवेरे के समय वापस चली जाती है, जिससे जो सरफेस का टेम्परेचर है धरती का वो बहुत तेजी से गिरता है। तो आप देखेंगे सवेरे पाँच साढ़े पाँच बजे के आसपास टेम्परेचर सात से आठ डिग्री का है, लेकिन जैसे ही ये सात बजते हैं, साढ़े छः सात बजे हैं, उस समय इमीडिएटली सात तीन से चार डिग्री गिरता है। तो ये हमारे पास जो आसमान साफ है उसकी वजह से इतनी तेजी से मॉर्निंग आवर्स में गिरावट होती है। और चूंकि हमारे पास कल आज मौसम खुला हुआ है तो इसका प्रभाव कल रहेगा कि कल आपके पास घना कोहरा रहेगा और तापमान गिरेगा। और चूंकि कल भी हम उम्मीद कर रहे हैं कल भी दिन में ऐसे ही दिन में खुला रहेगा, आसमान साफ रहेगा, तो परसों भी हमारे पास मॉर्निंग में कोहरा गिरेगा, घना कोहरा होने के चांसेस हैं और साथ में टेम्परेचर भी काफ़ी कम रहेगा, जो कि चार डिग्री से कम होगा। इसलिए इन दो दिनों के लिए हमने शीतलहर की और साथ साथ कह सकते हैं कि घने से अति सघन घना कोहरे की चेतावनी ऑरेंज कलर में जारी की।
जी, दिल्ली एनसीआर के अलावा उत्तरी भारत को लेकर क्या अपडेट है अभी?
हाँ देखिए, उत्तरी भारत में ऑलमोस्ट सिमिलर सिचुएशन चल रही है। ये जो आपके पास कोहरे की चादर मॉर्निंग आवर्स में रह रही है, वो पंजाब से लेकर के पूरे उत्तर प्रदेश तक है, नॉर्थ राजस्थान में है। तो ये जो मॉर्निंग आवर्स में जो पूरा उत्तर भारत का मैदानी इलाका है, वहाँ पर घने से अति घना कोहरा छाया रहता है मॉर्निंग आवर्स में। साथ में जो तापमान है वो भी कई जगह पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास भी रिपोर्ट किया जा रहा है। साथ में कुछ जगह पर पाला भी गिर रहा है हमारे पास, जो आप देखेंगे सरफेस में थोड़ा थोड़ा आपका ग्राउंड फ्रॉस्ट जैसी सिचुएशन बनती है। तो जो सिचुएशन है वो पूरे स्टेबल है, वो पूरे पंजाब से लेकर के पूरे उत्तर प्रदेश तक लगभग यही सिचुएशन है जो कि दिल्ली एनसीआर में है।
जी, एक आखिरी सवाल, आ, मौसम विभाग के अनुसार किसी तरीके की जो चेतावनी है इस समय बचाव के लिए इस कोहरे में और धुंध की चादर में दी जा रही है?
देखिए, धुंध के चादर से सबसे अधिक जो प्रभाव हमारे पास पड़ता है वो हमारे पास ट्रांसपोर्ट एक्टिविटी में पड़ता है, चाहे रोड ट्रांसपोर्ट हो, रेल ट्रांसपोर्ट हो, चाहे एयर ट्रांसपोर्ट हो। तो इसमें हमारे पास मैक्सिमम इफेक्ट पड़ता है और फ्लाइट आपकी डिले होती है, ट्रेन डिले होती है और आपके पास कहते हैं कि बसें धीमे चलती हैं। लेकिन अगर आपका अपना व्हीकल यूज़ कर रहे हैं तो स्पेशली मॉर्निंग आवर्स में आप कह सकते हैं कि नौ साढ़े नौ बजे तक और सवेरे चार बजे से लेकर के उस समय हो सके तो मैक्सिमम टाइम उसको अवॉइड करें। जब आपके पास विजिबिलिटी इंप्रूव करती है नौ बजे के बाद, उसके बाद मूवमेंट करें। और उस समय हमारे पास चूंकि ठंड भी बहुत पड़ रही है, चार डिग्री के आसपास टेम्परेचर या मैदानी इलाकों में कुछ उससे कम भी जा रहा है, तो बेटर है कि आप गर्म कपड़े यूज़ करें और उस समय आपके पास नौ दस बजे तक थोड़ा घर के अंदर ही रहें तो हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा।
देखिए, ये है तमाम जानकारी, यानी कि राजधानी दिल्ली में अभी आगामी दो दिनों तक मौसम का जो आगाज आप देख रहे हैं, यानी कि सुबह के वक्त में बहुत ज्यादा कोहरा और धुंध की चादर दिखाई दे रही है, इसी तरीके से कायम रहने वाली है। हालांकि दिन के समय आपको ठंड से राहत जरूर मिलेगी। कैमरा पर्सन पवन शर्मा के साथ मैं रिया, total tv, दिल्ली।